नमस्कार, आप देख रहे हैं R9 TV, मैं हूं आपके साथ आशिमा त्यागी और इस वक्त हमारे साथ मौजूद है UP के दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री रघुराज सिंह जी। बहुत बहुत स्वागत सर आपका।
आपका भी बहुत बहुत स्वागत।
आ, बिल्कुल आ, सर, इतना बदलाव देश में हो रहा है, इतने बड़े बड़े फैसले मोदी सरकार की तरफ से लिए जा रहे हैं। अभी हाल ही में जिस तरह से धारा 370 हटी है, इसको लेकर आप क्या कहेंगे, किस तरह से देख रहे हैं?
एक महीने पहले कुछ पत्रकार बंधुओं ने मुझे UP भवन में घेरा था और उन्होंने पूछा कि आप लोग क्या करने जा रहे हैं। मैंने कि हमारी सोच जहाँ ख़त्म होती है, जहाँ समापन होता है, वहाँ से आदरणीय मोदी जी की सोच प्रारंभ होती है। आपने जो सोचा नहीं होगा वो होगा। ऐसा होगा कि आप इसको अपने एक तजर्बे के रूप में देख लेंगे। तो बोले ऐसा क्या कर सकते हैं आप? मैंने कि ये नहीं बताएंगे क्या कर सकते हैं, लेकिन होगा ऐसा ही। तो आज आपके मध्य में जम्मू कश्मीर के दो हिस्से हो गए, लद्दाख को यूनियन टेरिटरी बना दिया और यहाँ पर विधानसभा के चुनाव होंगे।
जी, हम्म।
लेकिन राष्ट्रभक्तों को परेशानी नहीं है।
हम्म।
जो देश के जो दुश्मन हैं, जो देश के धन को खाते थे, देश के धन को बर्बादी की ओर ले जाते थे, विशेष करके वहाँ तीन परिवारों को ज़्यादा परेशानी है और तीनों पूर्व मुख्यमंत्री हैं।
हम्म। हम्म।
गुलाम नबी आज़ाद जी पूर्व मुख्यमंत्री हैं, अब्दुल्ला जी पूर्व मुख्यमंत्री हैं, बाप बेटे दोनों पूर्व मुख्यमंत्री हैं,
जी,
महबूबा मुफ्ती पूर्व मुख्यमंत्री हैं। इन तीनों के सिवाय किसी को परेशानी इसलिए नहीं है कि आदरणीय मोदी जी की सोच जो है, पहली बार वहां पर 40 साल में पंचायत के चुनाव हुए और पंचायत चुनाव होने के पश्चात उनको धन आवंटित हुआ, तो वहां खुशहाली आएगी ना, विकास होगा ना।
हम्म। जी, जी,
लेकिन ये लोग नहीं चाहते थे।
हम्म।
ये लोग 12 साल की बच्ची के साथ शादी कर लेते थे, कोई कानून लागू नहीं था देश का।
बिल्कुल।
ऐसा अरब कंट्री में भी नहीं है कि 12 साल की बच्ची से शादी कर ली जाए, ये उसको बलात्कार माना जाता है, क्योंकि 12 साल की बच्ची नासमझ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इस कारण आदरणीय मोदी जी ने इस देश में एक विधान एक निशान ये लागू कर दिया।
बिल्कुल, तो असल मायने में कहीं ना कहीं ये माना जाए कि आज़ाद अब देश हुआ है, लेकिन बहुत बड़ा फैसला है और जो लोग हैं वो काफी खुश हैं जो कश्मीर में रह रहे हैं, लेकिन विपक्ष सवाल खड़े कर रहा है।
देखिए, विपक्ष के पास कोई मसौदा है नहीं आज उनके पास कोई ऐसी स्थिति नहीं है जो कि वो कुछ दिखा सके।
जी,
अब उनको केवल वोटों के खातिर या एक समाज की वोट के खातिर वह ऐसे बयान देकर ये सोचते हैं कि हमारा कुछ बना रहे।
हम्म।
जैसे आपने देखा होगा, आदरणीय अटल जी ने कहा था, जब एक वोट से 98 में उनके अविश्वास प्रस्ताव आ गया था, अटल जी ने अपने वक्तव्य में कहा था कि आज आप हमारे ऊपर हंस रहे हैं, एक दिन देश आपके ऊपर हंसेगा। आज कांग्रेस के ऊपर पूरा देश हंस रहा है, क्योंकि उनकी मानसिकता दिवालिया हो गई है। उनके पास कोई मुद्दा नहीं है, उनके पास कोई ऐसा एजेंडा नहीं है जो इस देश की जनता को दे सकें। कि आदरणीय मोदी जी ने वो सब कर दिखाया है जो सत्तर साल से गुलामी की जंजीरों में पड़े हुए थे। आतंकवाद के जो पक्षधर हैं वही केवल विरोध कर रहे हैं, और जो आतंकवाद के विरोधी हैं वो सब 98 परसेंट आज भारतीय जनता पार्टी आदरणीय मोदी जी के समर्थक हैं। वो कहते हैं कि ऐसा अच्छा काम किया है, चूँकि हमें व्यक्ति का विकास करना है, समाज का विकास करना है, और इस हर प्रदेश का विकास करना है। मोदी जी का सोच ऐसा नहीं है कि उन पर कोई पुत्र है या बेटा है या भाई है कि उसका विकास करने, ये लोग सब केवल अपने पुत्र पुत्री और परिवार के विकास में लगे हुए हैं। आदरणीय मोदी जी इस देश के विकास में लगे हुए हैं।
बिल्कुल।
इसलिए ऐसे पुरोधा हैं इस देश के आदरणीय मोदी जी, जो कि आज विश्व में लीडरशिप, ये पहले कहते थे पाँच साल के टर्म में कि मोदी जी घूमने जा रहे हैं, भ्रमण करने जा रहे हैं, लेकिन मोदी जी ने भ्रमण नहीं किया। रात्रि में हवाई जहाज में सोते थे और एक दिन में तीन देशों की यात्रा करते थे। उन्होंने विश्व में लीडरशिप स्थापित की। आज कोई बोल पाया क्या? आज मोदी जी के सामने बोलने की किसी की हैसियत नहीं किसी देश की। आज पाकिस्तान सब जगह जाके रो रहा है, यूनाइटेड नेशन में जाके रो रहा है, लेकिन कहीं किसी की हैसियत नहीं है कि आज मोदी के विरोध में कोई विश्व का नेता खड़ा हो जाए।
हम्म।
आज सब हमारे पक्षधर हैं। इस कारण उन्होंने पूरे देश विश्व को बताया कि हम ही हैं और ये हमारा द्विपक्षीय वार्ता है, इसमें तीसरे की हम दखलंदाजी बिल्कुल भी हमको मंजूर नहीं
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं मोदी जी के इस भ्रमण के चलते ही क्या यही वजह मानी जाए कि किसी भी मुस्लिम कंट्री ने पाक का कोई साथ नहीं दिया?
नहीं दिया।
जी।
इसलिए नहीं दिया पाक का साथ, क्योंकि पाक आतंकवाद की फैक्ट्री है। पाक ने सत्तर साल से लगातार आतंकवादी तय किए हैं।
जी।
हमने 900 यूनिवर्सिटी बनाई है, उनके यहाँ 232 केवल यूनिवर्सिटी है, केवल 232 यूनिवर्सिटी।
जी।
केवल उन्होंने आतंकवादियों की फैक्ट्रियां जगह जगह इस्लामाबाद में और जितने लाहौर में उन्होंने ऐसे स्कूल खोले हैं जो ट्रेनिंग दी जाती है और उनकी फौज ये काम करती है और फौज जो है कवर फायर भी करती है जब हिंदुस्तान में प्रवेश।
बिल्कुल।
लेकिन अब ऐसी स्थिति होगी नहीं। अब जो लड़ाई होगी तो पीओके के लिए होगी, अक्साई चीन के लिए होगी। अब जम्मू कश्मीर का तो हमारा पुराना इतिहास है कि हमारी रियासत है, हमारे देश का सल्तनत है।
बिल्कुल।
इसलिए आदरणीय मोदी जी को जनमानस ने सर आंखों पे बिठाया, भारी बहुमत से उनको जिताया और मोदी है तो मुमकिन है।
बिल्कुल।
मो, मोदी जी को जो आज मोदी जो भी कहते हैं, कम कहते हैं, करते ज़्यादा हैं। कांग्रेसी बोलते ज़्यादा हैं, करते कम हैं, इतना ही अंतर।
अब जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य हैं और ये इसका कहीं ना कहीं साफ तस्वीर कर भी रहे हैं, लेकिन ट्रिपल तलाक 370 एक बड़ा फैसला है यहाँ पर, लेकिन अब लोगों के जहन में राम मंदिर को लेकर सवाल है, तो इसको लेकर भी एक बड़ा फैसला।
आसमा जी, मैं आपको बता दूं,
जी।
वो एक गरीब परिवार से आए हैं और उनकी सोच जो है हर, क्योंकि हमारे यहाँ हमारे सनातन विश्व में धर्म केवल एक ही है, सनातन धर्म, बाकी सारे पंथ हैं।
हम्म।
साढ़े बाईस सौ साल पहले क्रिश्चियनों का इतिहास नहीं है, साढ़े चौदह सौ साल पहले मुस्लिमों का पंथ का कोई इतिहास नहीं है, तीन सौ बावन साल पहले खालसा पंथ का इतिहास नहीं है। सारे बट वृक्ष से ही ये माइग्रेट हुए हैं। एक करोड़ बानवे लाख पुराना हमारा सनातन धर्म, विश्व में धर्म केवल एक ही है। क्योंकि इंग्लिश के छब्बीस अक्षर हैं, इसलिए उसको रिलीजन सब में मान लिया जाता है। सारी भाषाओं का जननी संस्कृत है, इसलिए आदरणीय मोदी जी ने कहा है कि हमारी बहनों को हम देवी के रूप में देखते हैं।
जी।
देखिए, बहन हमारे कलाई पे रक्षा सूत्र बांधती हैं तो हम प्रण लेते हैं कि हम बहन की रक्षा के लिए कुछ भी कर सकते हैं।
जी।
ये इसी धर्म में है, बाकी नहीं है। आप बाकी बाकी जगह तो ऐसा कहाँ की ईंट कहाँ का रोड़ा, भानुवती ने कुनवा जोड़ा, क्योंकि वहां पर सब जगह अंकल हैं।
जी।
हमारे यहाँ चाचा है, चाची हैं, ताई हैं, ताऊ जी हैं, दादा है, दादी है, मामा है, मामी है, फूफा है, बुआ है, ये हमारे ही हैं।
जी बिल्कुल।
विश्व में और कहीं कल्चर ऐसी नहीं है डेवलप, कहीं भी नहीं है। एवरीबॉडी आर अंकल.
हम्म।
तो इसलिए यही एक देश ऐसा है। और मार्क फ्रॉली परसों उन्होंने कहा अमेरिका में, बहुत बड़े राइटर हैं मार्क फ्रॉली, जो कई किताब उनकी एमएससी और बीएससी में चलती हैं।
हम्म।
उन्होंने कहा जब हम हमारे ऊपर अंग वस्त्र नहीं थे तब भारत वेदों की रचना कर रहा था।
जी।
जब हमारे यहाँ वेद लिखे जा रहे थे तो हम तो विश्वगुरु थे, हैं और रहेंगे। और आज योग के माध्यम से आदरणीय YOGI जी ने एक सौ बहत्तर देशों में अपने आप को स्थापित कर दिया, योग को स्थापित कर दिया, इसलिए विश्वगुरु की श्रेणी में हैं। आज देखिए कई देश कहते हैं कि आ, वो किंग जोंग का तो केवल मोदी ही कर सकते हैं और कोई नहीं कर सकता। तो कितनी हम हैसियत में उभरे हैं, लेकिन कांग्रेस ने इस देश को डुबाया था, क्योंकि ये हमारी संस्कृत को जानते नहीं थे। हमारी क्योंकि आई हुई इटली से, उन्होंने हमारे जैसे जौ की बाल और गेहूं की बाल में अंतर नहीं समझते, वैसे ही हमारे देश का उन्होंने विभिन्न उसको अंतर न समझ के, समाज को समावेश न करके अपनी हिटलर शाही थोपी। इस कारण आज कांग्रेस समापन की ओर है।
बिल्कुल, जैसे कि आप कह रहे हैं कि मोदी जी बोलते कम हैं, करते ज़्यादा हैं, और शायद लोगों को भी अब उम्मीद है और सरकार से भी खुश है लोग। लोगों को, जैसे कि मैंने राम मंदिर का जिक्र किया है, राम मंदिर को लेकर जो आस्था है, जो उम्मीद है, क्या उस उम्मीद पर भी खरे उतरेंगे?
देखिए, राम मंदिर तो हमारे घर का मसला है, कभी बना लेंगे, और सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग डेली हो रही है, और राम मंदिर तो बनेगा। ये 132 करोड़ की आबादी में 105 करोड़ की आस्था का प्रश्न है। राम हमारे आराध्य देव हैं, इसलिए मंदिर तो निश्चित बनेगा और मोदी हैं तो मुमकिन है। मैं मुझे दुबई जाने का मौका मिला था, तो आदरणीय मोदी जी प्रधानमंत्री होने के नाते मैं लास्ट ईयर गया था दो हज़ार आठ अठारह में, तो वहाँ के शेख ने, हम लोग जैसे भाषण दे रहे थे तो एक सौ पैंसठ लोगों के लोग आए थे, एक सौ पैंसठ देशों के लोग आए थे, प्रतिनिधि आए थे, जिसमें 25 लोग हम थे।
जी।
आदरणीय मोदी जी की वजह से हम लोगों पहली बार गोल्डन हयात जो सेवन स्टार होटल है वहाँ शेखों की प्रॉपर्टी हम लोगों को रुकवाया और हमने कोई बिल पेमेंट नहीं किया, वो बिल पेमेंट वहाँ की सरकार ने किया।
जी।
पहले हमारे देश से जाते थे और बिल पेमेंट हमारी सरकार करती थी, लेकिन आदरणीय मोदी जी की वजह से वहाँ के शेख ने जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम तीन बार नारे लगाए। उसके बाद उन्होंने अपना भाषण प्रारंभ किया था और उन्होंने कहा था, हमने जब वो ऊपर डाइस से भाषण दे के नीचे आए तो मैंने उनसे पूछा कि शेख साहब आपने जय श्री राम हमको खुश करने के लिए बोला नहीं, मेरी समझ में आ गया है कि राम भगवान हमारे भी आराध्य देव हैं। जैसे इंडोनेशिया, इंडोनेशिया में तत्कालीन प्रधानमंत्री आपके नवाज शरीफ थे। नवाज शरीफ उस समय प्रधानमंत्री थे तो इंडोनेशिया गए थे। विश्व का सबसे बड़ा मुस्लिम कंट्री है, 22 करोड़ आबादी का सबसे बड़ा विश्व में, बाकी तो छोटे छोटे ढाई करोड़, पाँच करोड़, चार करोड़ के हैं।
जी जी।
तो वहाँ के प्रधानमंत्री से उन्होंने कहा कि आपने धर्म बदल दिया है और आपने गरुड़ एयरलाइंस बंद नहीं की, आपने डॉलर पे लक्ष्मी का फोटो ये नहीं क्यों नहीं हटाया। उन्होंने कहा कि हमने धर्म बदला है, बाप नहीं बदला, बाप हमारा राम है। चौदह हजार छह सौ अस्सी मंदिर हैं इंडोनेशिया के अंदर और वहां पर मुस्लिम पुजारी हैं। चौबीस घंटे रामायण का पाठ होता है, चौबीस घंटे रामायण होती है, क्योंकि वहां पर भगवान राम की पूजा होती है मुस्लिम कंट्री में, आस्था है। तो उन्होंने साफ शब्दों में कहा कि हमने बाप नहीं बदला, बाप हमारे राम।
खैर बिल्कुल ये मिसालें तो अक्सर देखने को मिलती हैं रघुराज जी, लेकिन अब हम UP की बात कर ही रहे हैं और YOGI जी की राज में, आपके राज में कहीं ना कहीं प्रदेश आगे बढ़ भी रहा है, लेकिन अभी जो जोरों पर चल रहा है वो मंत्रिमंडल का विस्तार को लेकर चल रहा है।
जी जी जी।
अटकलें काफी तेज थी और हाल ही में अमित शाह की तरफ से भी मोहर लगा दी गई थी विस्तार को लेकर, लेकिन अभी वो टल गई है। इसको लेकर हम आपसे जानना चाहेंगे, टलने की क्या वजह है?
देखिए, मंत्रिमंडल विस्तार आदरणीय मुख्यमंत्री जी, आदरणीय अमित शाह जी और आदरणीय हमारे नरेंद्र मोदी जी, ये बड़े लोगों का संबंधित मैटर है।
जी। हम्म। जी।
उसमें मुझे कुछ इसलिए नहीं कहना क्योंकि ये सब चीज़ें परिस्थिति बस ऐसे हमारे आदरणीय जेटली जी भर्ती हैं, इस कारण हो सकता है क्योंकि मंत्रिमंडल टला हो और कुछ ना कुछ अच्छा ही हो रहा होगा।
जी। चलिए, बिल्कुल। हम्म। लेकिन नए चेहरे जी, नए चेहरों की बात कही जा रही है कि नए चेहरों को शामिल किया जा सकता है, इसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे?
जी। आसमा जी, इस विषय में मैं टिप्पणी इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि देखिए हमसे ज़्यादा योग्य और सुयोग्य लोग हैं जो हमारा मार्गदर्शन कर रहे हैं।
जी। हम्म।
वो लोग अपने आप सबको देखकर और अच्छी व्यवस्था बनाएंगे और अच्छे चेहरे आपके मध्य में आएंगे, ऐसी मैं आशा कर सकता हूं आपके माध्यम से।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की अगर बात करें तो वो कहीं ना कहीं चर्चाओं में बनी रहती है और आए दिन विवादों की जो बातें हैं वो सामने आती रहती हैं। इसको लेकर किस तरह से कदम आप उठा रहे हैं?
आसमा जी, दरअसल क्या है, अलीगढ़ यूनिवर्सिटी जो है, राजा महेंद्र प्रताप ने 500 एकड़ जमीन दान दी थी मोरसान के, जो आजकल हाथरस डिस्ट्रिक्ट में आ गया है।
जी। हम्म।
राजा महेंद्र प्रताप का यूनिवर्सिटी के अंदर कोई फोटो नहीं है। जब ये इसकी स्थापना हुई, एज ए मिडिल स्कूल की स्थापना हुई थी आज से 200 साल पहले, तो सब जमीन जायदाद जो थी राजा महाराजाओं की थी, वो सब राजा महाराज सब हिंदू थे वहाँ।
जी। हम्म।
उन्होंने बड़े, क्योंकि एक लक्ष्य निर्धारित करके पढ़ने के लिए दिया था, लेकिन कुछ लोगों ने वहां आतंकवादी पैदा शुरू, आतंकवादी टाइप लोग जैसे बुरहान वानी पीएचडी का छात्र था और वो आतंकवादी बना।
जी। हम्म, हम्म।
उसकी उम्र कितनी हुई? 9 महीने, केवल केवल 9 महीने हुई। तो इसलिए मुस्लिम यूनिवर्सिटी एक तो वो बनाई इस टाइप से है और उसमें वो ही चांसलर के लिए लिखते हैं, और कांग्रेस ने उसको खुल्लम खुल्ला केवल वोट की तरह सपोर्ट किया है, और वोट की तरह जब सपोर्ट किया जाता है तो वो कहीं ना कहीं कुरीति आ जाती है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और हर ऊपर कहीं ना कहीं थोड़ा अंकुश होता है, जैसे हाथी पे महावत का अंकुश होता है, इसके ऊपर भी अगर केंद्र सरकार का अंकुश रहा होता पहले तो ये स्थिति नहीं होती।
हम्म। हम्म।
क्योंकि जिन्ना इस देश का बंटवारे वाला था, जिन्ना ने 40 लाख लोग मरवा दिए, हिंदू मरवा दिए थे, ऐसे व्यक्ति का फोटो हटना चाहिए, क्योंकि नहीं होना चाहिए, इनको स्वयं सोचना चाहिए।
बिल्कुल।
और जितना मुस्लिम यहाँ पर सुरक्षित है, इतना विश्व में कहीं भी सुरक्षित नहीं है। ओवैसी के भाषण को शायद आपने भी सुना हो और मैंने भी देखा है, पार्लियामेंट में उन्होंने कहा कि हम तो जो शादी कॉन्टैक्ट होता है हमारे यहाँ नहीं है, हम सात जन्म का संबंध बताते हैं।
जी।
जन्म जन्म जन्मांतर हम लोग ये कहते हैं कि हम, हमें अर्धांगिनी जो मिली है वो हमारी सात जन्म तक मिले, लेकिन वो कहते हैं, क्या कहते हैं, हमारा तो कॉन्टैक्ट है 4 साल का, 8 साल का, 12 साल का।
हम्म।
अरे ये कोई तरीका है क्या? कोई आ, महिला आ, कोई वस्तु है उसको यूज एंड थ्रो it कर दो।
हम्म।
इस कारण 3 तलाक का बिल ठीक हुआ, और इस कारण आज देखिए मोदी जी के समर्थक मुस्लिम महिलाएं इतनी हैं, क्योंकि जिनके साथ अन्याय होता था आज अन्याय नहीं होगा, क्योंकि उनके साथ अभी एक मेरे मुस्लिम यूनिवर्सिटी का एक प्रोफेसर यूएई के अंदर प्रोफेसर हो गया है, उसने वहीं से फोन करके कह दिया तलाक तलाक तलाक।
हम्म।
ये बिल पास होने से पहले वो बेचारी मेरे पास आई, उसके बाद तीन बच्चे हैं।
हम्म।
उन बच्चों की क्या खता है, उन उस महिला का क्या खता है?
हम्म।
और वो सुंदरता के आधार पर इतनी सुंदर थी, उस सुंदरता के आधार पर उससे शादी की, उसके बाद उससे मन भर गया छह साल के अंदर, और छह साल के बाद यूएई के अंदर चला गया, यूएई की नागरिक नागरिकता ले ली उसने और वहाँ दूसरी शादी कर ली। तो ये क्या तरीका है?
बिल्कुल, लेकिन कानून तो कहीं ना कहीं बन गया है, एक बड़ा कदम उठाया है, लेकिन अभी भी इस तरह के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। अभी हाल ही में UP के कासगंज से ही सामने आया है कि मायके से अगर पैसे नहीं लाई तो तीन तलाक दे दिया। इन पर किस तरह से लगाम लगेगी? कानून तो बन गया है, लेकिन अभी खौफ नहीं बन रहा है लोगों के मन।
मैं आसमा जी आपके माध्यम से कहना चाहूंगा, कानून का खौफ YOGI जी की सरकार में ऐसा बनेगा, ये लोग तलाक कहना भूल जाएंगे।
जी। हम्म। जी। हम्म।
जो लोग जो लोग केवल अय्यासी के रूप में शादी करते हैं, ये नहीं होगा और होने नहीं दिया जाएगा।
हम्म।
कानून अभी लागू हुआ है और आप दो महीने बाद देखना ये इसका क्रियान्वयन दिखने लगेगा।
बिल्कुल, लेकिन ट्रिपल तलाक को लेकर जो कानून बनाया गया है, हालांकि आप कह रहे हैं कि इस पर काम चल रहा है और ज़रूर इसका रिजल्ट भी मिलेगा, लेकिन कुछ मुस्लिम वर्ग ऐसा है जो महिलाएं हैं जिनको इस कानून के बारे में पता ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि सरकार आखिर कानून लाई ही क्या है।
जी। जी। जी।
इस पर क्या कहेंगे? ऐसी महिलाओं में जागरूकता के लिए किस तरह से कदम?
उसके लिए हमने समाज के लोगों को, हम लोग कहेंगे तो वो लोग उसको बुरा मानेंगे, उनकी समाज के लोग, पढ़े लिखे लोग, पढ़े लिखे लोग जानते हैं सब, पढ़े लिखे लोग, समाज की महिलाएं उसमें आगे, जैसे हमारे यहाँ दो तीन महिलाएं लगी हैं इस काम के लिए कि भाई कोई तलाक की बात करता है तो मुझे बताइए।
जी। जी। हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ऐसे जागरूकता खड़ी की जा रही है, उनको बताया जा रहा है, क्योंकि उनमें पढ़ाई की अशिक्षा, कांग्रेस ने उनको अशिक्षा दी है।
जी।
आदरणीय मोदी जी ने कहा कि मदरसे भी कंप्यूटराइज होंगे, जब कंप्यूटराइज होंगे तो वो शिक्षित होंगे, शिक्षित होंगे देश की धारा से जुड़ेंगे, उनके अंदर कोई विकार नहीं आएगा।
हम्म। जी।
विकार केवल आता कब है, कहते हैं खाली माइंड शैतान का घर।
हम्म।
जब विकार आता है, जब अनपढ़ होते हैं, उनको जैसे कुएं में मेढक होता है तो वो सोचता है कि मुझसे बड़ा बादशाह कोई होता नहीं, और जब कुएं से वो बाहर जब आ जाता है, आप नदी के अंदर आता है, वो कहता है अरे मैं तो विश्व में आ गया, और नदी से भी जब वो समुद्र में जाता है वो कहता है तो मैं तो खो गया।
हम्म। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में जब पढ़ लिख जाएगा वो समाज, और पढ़ने लिखने के बाद वो जरूर भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ेगा, आदरणीय मोदी जी के साथ जुड़ेगा। जैसे आज हमने प्रधानमंत्री योजना के अंतर्गत अलीगढ़ में साढ़े सात सौ मकान वितरण किया है, जिसमें सात तीन सौ पैंतीस मुस्लिम महिलाओं ने के नाम ढाई ढाई लाख की योजना के मकान उनको मिले, दो कमरे किचन बाथरूम लेटरिन।
जी जी।
तो वो लोग भागीदार हो रहे हैं और सब सने सने सब ठीक होगा, क्योंकि पूर्ववर्ती सरकारों ने हमारे विषय में, भारतीय जनता पार्टी के विषय में बहुत उल्टे सीधे वक्तव्यों का बयान देकर सब दल एक हो जाते थे, भारतीय जनता पार्टी को अछूत मानते थे।
हम्म।
इस कारण उनको ऐसा बेमनस्ता फैला दी थी। अब उनकी समझ में आ रही है कि मोदी जी कई गलत काम नहीं करते, मोदी जी सब अच्छे काम करते हैं और मोदी जी के माध्यम से हम लोगों को लाभ मिला, उनको मकान मिला है, बिजली मिली है, जो कि इस देश में पैंतीस हजार ग्राम पंचायत ऐसी थी जिसमें अठारह हजार उत्तर प्रदेश में थी, जिन्होंने कभी बिजली का खंभा नहीं देखा।
हम्म। और बिल्कुल, और कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव में जिस तरह से जीत हासिल हुई है वो इसकी गवाह भी है। लेकिन हम जैसे यू-, अ, मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बात कर रहे थे अलीगढ़ की, और, अ, अभी हाल ही में दिल्ली के जो BJP सांसद हैं हंसराज हंस, उनकी तरफ से एक बयान दिया गया कि जेएनयू का नाम बदलकर एमएनयू कर दिया जाए। क्या लगता है कि क्या नाम बदलने से चीजें ठीक हो सकती हैं?
नाम बदलने से खैर मैं इस विषय में ज़्यादा, क्योंकि उन्होंने क्यों सोच के कहा है अलग बात है, लेकिन मैं कहता हूं कि शिक्षण संस्थाएं सब हिंदू गुरुकुल की रीति रिवाज पे आधारित हों और देश के विरोध में जो बोले वो उसको फांसी होनी चाहिए, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी दल से हो, और जेएनयू हो या जेएनयू का कोई प्रोफेसर हो या जेएनयू के स्टूडेंट हो, देश के वफादारी में बोलें तो अच्छा लगता है, लेकिन देश के विरोध में बोलें, देश के आतंकवाद के पक्ष में बोलेंगे तो उन सबको कहीं ना कहीं सजा होगी।
हम्म। जी। हम्म।
अब कानून ऐसा बन गया है।
बिल्कुल। अब हाल ही में जिस तरह से विधानसभा चुनाव है तीन राज्यों में, महाराष्ट्र और हरियाणा में जिस तरह से चुनाव है और पिचहत्तर पार का जिस तरह से नारा दिया जा रहा है हरियाणा में कहीं ना कहीं है, तो ऐसे में इन चुनावों को लेकर क्या कहेंगे, कितनी उम्मीद आपको?
देखिए, मैं हरियाणा में भी चुनाव लड़ा चुका हूँ और महाराष्ट्र में भी चुनाव लड़ा चुका हूँ।
जी। हम्म।
आज मैंडेट आपके पक्ष में है और मैं आपको बताऊं, अतिशयोक्ति नहीं होगी, विपक्ष होगा ही नहीं, विपक्ष होगा ही नहीं, क्योंकि जनमानस ने तय कर लिया कि मोदी, आज जो वोट जा रहा है केवल मोदी जी के नाम पे, हमारी सारी सरकारें हमारी ही बनेंगी।
जी। हम्म। बिल्कुल, इतना आत्मविश्वास और कहीं ना कहीं जो बा-, मोदी स-, अ, जी की तरफ से कहा गया कि कांग्रेस का सफाया कर देंगे, वो कहीं ना कहीं होता भी दिख रहा है, क्योंकि अभी तक अंतरिम अध्यक्ष ही बनाया गया है।
विश्वास।
इस तरह का विपक्ष जो टूट रहा है, इसके पीछे आप क्या वजह मानते हैं, क्यों इस तरह की स्थिति?
देखिए, उनकी आइडियोलॉजी जो है ना, डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी, जैसे अंग्रेज चले गए और एंग्लो इंडियन छोड़ गए, इतना ही अंतर था।
जी। हम्म। जी।
अंग्रेज तो चले गए और जैसे अंग्रेज जाते जाते पाकिस्तान बना गए, या मतलब कई हमारे देश, हमारा देश जो सत्रह बार बटा है, रंगून, म्यांमार, अफगानिस्तान, ये सब हमारा ही हिस्सा था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अखंड भारत बहुत बड़ा था, विश्वगुरु इसलिए था।
हम्म।
और इन्होंने सबने, अंग्रेजों ने, और 800 साल मुगलों ने शासन किया, 200 साल अंग्रेजों ने शासन किया, इस कारण हमारा देश छोटा रह गया। लेकिन लेकिन कभी हम गरीब नहीं हुए।
हम्म।
जैसे पाकिस्तान की आज हैंड टू माउथ है पोजीशन, ऐसी स्थिति हमारे कभी, क्योंकि हमारे देश में, विश्व में कहीं भी हमारा नागरिक होगा तो गरीब से गरीब भी होगा, दो चार तोले सोना जरूर मिलेगा।
जी।
और आज हमारे मंदिरों में कितना सोना आपने देखा होगा, कर्नाटक के मंदिर देख लीजिए, अगर अभी तो तीन ही दरवाजे खुले हैं, अगर वो चार और खुल गए तो विश्व को हम लोग अपने आगोश में ले लेंगे।
जी। हम्म।
तो ऐसा हमारा देश है, देश हमारा ऐसा है, जी और जीने दो।
बिल्कुल।
इसलिए इसलिए इसी कारण मुगल आ गए और इसी कारण अंग्रेज आ गए, लेकिन अब वो स्थिति नहीं है।
जी।
अब वो स्थिति नहीं है, गांधी जी वाला सिस्टम नहीं है कि एक गाल पे मार दिया एक पर मार जाओ, अब कोई ऐसी स्थिति है, टिट फॉर टैट है, तुरंत जवाब दिया जाता है।
जी।
आप एक हमारा सैनिक मारा जाएगा तो दस मारे जाते हैं।
बिल्कुल, जवाब बखूबी दिया जाएगा। लेकिन हमने विधानसभा चुनाव की बात की है, लेकिन अगर UP की अगर हम बात करें तो उपचुनाव है हाल ही में कई सीटों पर, तो इन चुनाव उपचुनावों को लेकर किस तरह की तैयारी है, क्या कुछ मुद्दे?
जी। सारी सीट हम जीतेंगे। हमारा संगठन इतना मजबूत है क्योंकि हमारा बूथ लेवल पर किसी के पास नहीं, इस भारत में किसी संगठन के पास, किसी पार्टी के पास संगठन इतना मजबूत नहीं है कि बूथ लेवल पर हमारे पास वन बूथ ट्वेंटी यूथ हर बूथ पे है, तो इस कारण हम सारी सीट हम ही जीतेंगे।
हम्म। लेकिन एक चीज़ और मैं यहाँ पर जानना चाहूंगी, क्योंकि दूसरी पार्टियों से BJP में कहीं ना कहीं पहुंच रहे हैं नेता, तो ऐसे में ऐसी क्या स्ट्रैटेजी है कि लोग अपनी पार्टी छोड़कर BJP की तरफ से रुझान?
देखिए, मजबूरी उन्हें दिख रहा है कि मोदी जी हैं तो मुमकिन है, इसलिए उनको कहीं कोई ऑप्शन नजर नहीं आ रहा भाजपा के सिवा, तो सब लोग माइग्रेट हो रहे हैं भाजपा की तरफ।
जी। हम्म।
लेकिन मैं इस बात को आपको कह दूं कि हमारे यहाँ जो संगठन के लोग हैं, जो पारखी लोग हैं, जो हमारा नेतृत्व है, जिम्मेदारी उसी हिसाब से देता है।
हम्म। बिल्कुल, तो उपचुनाव को लेकर आप UP की जनता से क्या कहना चाहेंगे, क्या संदेश दें?
मैं UP की जनता से निवेदन यही करूंगा, क्योंकि आदरणीय मोदी जी के नेतृत्व में, आदरणीय YOGI जी के नेतृत्व में आप लोगों को जो सौहार्दपूर्ण वातावरण मिला है, जो सौहार्दपूर्ण सरकार मिली है, 24 घंटे लाइट मिली है आपको, रोड मिल रहे हैं जो कि 20 साल से रोड बनाए नहीं जा रहे थे, और प्राथमिक विद्यालय मिले हैं, स्वास्थ्य केंद्र मिले हैं आपको, तो इसलिए उस परिप्रेक्ष्य को देखते हुए भारी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी को जिताएं, बाकी सबकी जमानत जब्त कर दें।
हम्म।
जय हिंद, जय भारत।
बिल्कुल, और R9 TV के लिए आप क्या कहेंगे?
जी, R9 के लिए तो मैं R9 के लिए तो मैं साधुवाद, धन्यवाद, आप लोगों ने मुझे बुलाया, और आसमा जी के लिए बहुत धन्यवाद।
आर
आसमा जी ने बहुत क्वेश्चन ऐसे पूछे, मैंने सबका बखूबी कोशिश करी है जवाब देने के लिए, और आपका नेशनल चैनल बने, राष्ट्र और इंटरनेशनल चैनल बने, ये मेरी आपको पूरे डायरेक्टर परिवार को, पूरे स्टाफ को, सभी को मैं प्रणाम करते हुए, आपको साधुवाद देते हुए धन्यवाद देता हूँ। जय हिंद, जय भारत।
बिल्कुल सर, आखिरी एक सवाल जरूर मैं आपसे पूछना चाहूंगी, जिस तरह से आप बेबाकी से अपनी बात रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं यही बेबाकी भारी पड़ जाती है विवादों में, इसको लेकर क्या कहेंगे?
जी। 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 <laughs> आपने क्वेश्चन जो है पूछा सही है, क्योंकि मैं कोशिश ये करता हूँ, ईमानदारी से मैंने शब्दों में कहा कि बेईमान लोगों की संपत्ति जब्त होगी, हो रही है, अभी बाहर वालों की हो रही है, और घर में भी जिसने उल्टा सीधा कमाए वो भी जब्त होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। जी।
मैं तो इस पक्ष का आदमी हूँ, इसलिए पाक साहब तभी तो हम रहेंगे। हम देश सेवा के लिए निकले हुए हैं, हम स्वयं की सेवा के लिए नहीं निकले। तो इसलिए जो भी धन उल्टा सीधा कमाएगा वो जेल जाना चाहिए, उसका धन जमा होना चाहिए, भारत के कोष में जमा होना चाहिए। ये जनमानस का धन है, ये हमारा धन नहीं है। हम तो एक चौकीदार की भूमिका में वहाँ पर कार्य कर रहे हैं, एक सेवक के रूप में वहाँ पर काम कर रहे हैं, तो जनमानस का सेवा के रूप में भाव से काम करना चाहिए। वो धन हमारा नहीं है, जनमानस का धन है।
जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया सर R9 TV पर आने के लिए, अपना कीमती वक्त देने के लिए।
जय हिंद, जय भारत। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद।
तो बिल्कुल ये थे हमारे साथ UP के दर्जा प्राप्त राज्य मंत्री रघुराज सिंह जी, जिन्होंने बेबाकी से अपनी राय रखी, अपनी बात रखी। तो बिल्कुल इस खास पेशकश में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाजत, आप देखते रहिए R9 TV.